गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम जा रहे हैं नया aquarium setup करने के लिए। आप लोगों में से किसी ने कमेंट किया था कि बड़ा aquarium लेने के लिए आप लोगों ने कहा, तो आज हम नया बड़ा aquarium लाए हैं। और यहाँ सानवी अभी देख रही है, खेल रही है। तो इधर aquarium setup हो रहा है, तब तक आप सानवी को देख सकते हैं कैसे खेल रही है। और ये हमारा छोटा वाला aquarium. यहाँ सानवी को मैं पकड़ के बैठी थी, कहीं सानवी छू ना दे। और यहाँ aquarium setup हो रहा है, स्टिकर लग रहा था। ये aquarium पहले ही से बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, आप सभी देख सकते हैं।
फ्रेंड्स, मैं बहुत दिनों से वीडियो नहीं बना रही थी क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, बट अब मैं ठीक हूँ और अब मैं रेगुलर अपना ब्लॉग बनाऊँगी और फिशेस से रिलेटेड ब्लॉग भी डालूँगी। तो यहाँ हमारा aquarium अभी setup हो रहा है। इधर स्टिकर थोड़ा बड़ा था तो उसे काटा जा रहा है, साइज मिलाया जा रहा है और अभी लगाया जा रहा है। अभी आप यहाँ देख सकते हैं हमारा ये पुराना वाला aquarium है। तो यहाँ पे फ़िल्टर निकाला जा रहा है। ये फ़िल्टर जो पतिदेव ने बनाया था बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है और यहाँ निकाला जा रहा है। यहाँ देख सकते हैं आप सभी। तो यहाँ पे हमने पानी ड्रेन आउट करने के लिए इसमें सक्शन पाइप डाला है। तो यहाँ पानी ड्रेन आउट हो रहा है और इसका हम 50% पानी नए वाले aquarium में डालेंगे। यहाँ ड्रेन आउट हो रहा है पानी। तब तक यहाँ देख सकते हैं मेरी शार्क fish जब आई थी, जब हम लाए इसे तो मतलब थोड़ा अनकंफर्टेबल थी, अभी थोड़ी ठीक है। और पानी देख सकते हैं कैसा ड्रेन आउट हो रहा है, बहुत ही अच्छे से हो रहा था। ये हमारी टोटो नई मेंबर है, जब इसको लाए अब देखिए कैसे अच्छे से हम लोग को पहचान गई है। तो मैं इसके साथ थोड़ा खेल रही थी। मुझे टोटो के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। मैं ही नहीं, सिर्फ सानवी भी इसके साथ खेलती है। हम दोनों को बहुत पसंद है टोटो। तो यहाँ पे सब कुछ निकाला जा रहा है। बहुत ही प्यारी प्यारी हमारे घर मछलियाँ आई थी। यहाँ देख सकते हैं कैसे कूद रही हैं सब। मुझे मछलियाँ बहुत ही ज़्यादा पसंद है फ्रेंड्स। तो मैं सोच रही हूँ आप लोग प्लीज़ ऐसे ही मुझे बताते रहिए कि कौन कौन सी फ़िशेज़ लाऊं, तो मैं इसके बाद और भी फ़िशेज़ लाऊंगी और इससे भी बड़ा aquarium मैं लाऊंगी। अभी तब तक के लिए मैंने अभी लाया, ज़्यादा बड़ा नहीं लाया, बट अगर आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे तो मैं एक दिन और इससे और बड़ा भी लाऊंगी। फ्रेंड, आप लोग हमारी वीडियो को देखते हैं पर लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ हमें भी आगे जाना है, हमें भी थोड़ा करेज कीजिए कि हम थोड़ा आगे जाए लाइफ में, हमें भी कुछ अचीव करना है। तो प्लीज़ तब तक हमारे वीडियो को प्लीज़ आप लोग लाइक भी करिए, सब्सक्राइब भी करिए और कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा aquarium setup कैसा हुआ है, अच्छा लग रहा है। प्लीज़ हमें बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो यहाँ हमारा तब तक देख रहे हैं कि aquarium setup हो रहा है और हमने कलरफुल इसमें स्टोन डाला है जो बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और इधर देख सकते हैं अभी setup हो रहा है।
तो यहाँ पे aquarium में फ़िल्टर setup होने जा रहा है और सारे इसमें जितने भी टूल्स हैं वो सब लगाए जाएंगे। ये aquarium देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्लीन हो चुका है। आप लोग भी अगर aquarium setup करते हैं तो प्लीज़ इसको साबुन या सर्फ से धुलिएगा मत, वरना बहुत ही हार्मफुल होगा इस मछलियों के लिए। तो सिर्फ कपड़े से या फिर कपड़े को हल्का सा गीला करके उसे अच्छे से पोंछ दीजिएगा, वो वैसे ही क्लीन हो जाएगा। और यहाँ हमने डाला इसमें एक फ्रेम जो बहुत ही सुंदर था, ये मुझे मिला था गिफ्ट के तौर पे। तो मैंने सोचा इसे एक बार aquarium में रख के देखती हूँ कि कैसा लगता है, बट जब मैंने रखा तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। अभी आप ही देख सकते हैं। और ये प्लास्टिक का था इसलिए ख़राब भी होने का डर नहीं था। तो यहाँ पानी भर चुका है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे पानी भर चुका है और अभी आप देख सकते हैं पानी बहुत ज़्यादा क्लीन था और यहाँ पे हमारी फिशेस भी आ गई हैं। फ्रेंड्स, हमें कमेंट्स में बताइएगा कि हमारा ये aquarium setup आपको कैसा लगा। तो हमारा ये ब्लॉग आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें ऐसे ही मोटिवेट करते रहिए। तब तक के लिए हम लोग नए ब्लॉग में मिलते हैं। बाय।